हेलो बच्चों, आज हम बात करने जा रहे हैं cross product of two vectors. दो vectors का, ये टू लिखा हुआ है, दो vectors का क्रॉस प्रोडक्ट या जिसको वेक्टर प्रोडक्ट कहते हैं और हिंदी में इसको कहते हैं सदिश गुणन। नाम से लग रहा है कि दो <clears throat> vector का ऐसा मल्टीप्लिकेशन जिसको मल्टीप्लाई करने पर जो रिजल्ट आवे वो वेक्टर क्वांटिटी हो, डायरेक्शनल वैल्यू उसमें हो, जिसमें डायरेक्शन हो। तो नियम क्या है कि मान लिया ये एक वेक्टर ए है और ये एक वेक्टर बी है और इनके बीच में थीटा एंगल है। ये ध्यान रखिएगा, हमने बताया भी है कि जब भी आप ए टू बी जाते हैं तो एंगल ए से बी की तरफ एंटी क्लॉकवाइज जाएंगे और जैसे आप बी टू ए जाते हैं वैसे बी से ए की तरफ जाएंगे एंटी क्लॉकवाइज, घड़ी के चलने के अपोजिट डायरेक्शन में। तो इनका जो वेक्टर प्रोडक्ट होता है that is denoted by A cross B और इसकी वैल्यू होती है mod of A into mod of B into sine theta. ये आपका वेक्टर प्रोडक्ट है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि भाई जब हम ए का मॉड निकालेंगे तो कुछ वैल्यू मिलेगी वन टू थ्री फोर फाइव जो भी मिलना होगा। जब हम बी का मॉड निकालेंगे तो इसकी वैल्यू कुछ मिलेगी, साइन थीटा जो भी थीटा होगा <clears throat> उसकी वैल्यू मिलेगी। तो भाई साहब इसमें वेक्टर क्या है भाई, ये तो डायरेक्शन है ही नहीं। तो देखिए इसकी जो भी डायरेक्शन होगी, इसकी जो भी डायरेक्शन होगी उस डायरेक्शन के यूनिट वेक्टर से इकाई सदिश से मल्टीप्लाई करने पर यह वेक्टर बन जाता है। तो इसको हम एन कैप से मल्टीप्लाई कर देते हैं। एन कैप हमने इसके पहले वेक्टर इंस्ट्रक्शन जब इंट्रोडक्शन जब बताया है तो उसको एक बार देख लीजिएगा, उसमें बताया गया है कि कोई मॉडुलस वैल्यू हो, अगर उसको वेक्टर में कन्वर्ट करना चाहें आप तो उसके मॉडुलस को उसके डायरेक्शन जो भी उसकी होगी उसके यूनिट वेक्टर से अगर आप मल्टीप्लाई कर देते हैं तो वेक्टर क्वांटिटी बन जाती है। ये बताया गया है आपको। अब डायरेक्शन कैसे निकालेंगे, देखिए तरीका क्या होता है डायरेक्शन निकालने का। ए जिधर है उधर आप अपने दाएं हाथ की, जिसे खाना खाते हैं जानते होंगे आप, बहुत लोग बाएं से भी खाते हैं, राइट लेफ्ट से खाते हैं, आप राइट की बात मैं कर रहा हूं। आपने राइट हैंड की हथेली को ए की डायरेक्शन में करी, ऐसे कर दिया, और जिधर की ओर बी है उधर आप अपनी उंगली को मोड़िए। देखिए अगर बी नीचे होता तो उंगली ऐसे मोड़ी जाती, जिधर बी हो उधर उंगली मोड़िए, तो जिधर अंगूठा आता है ये इसकी डायरेक्शन होती है। तो ये परपेंडिकुलर होगा, ए और बी दोनों के परपेंडिकुलर होगा। तो एन कैप क्या है, वो है unit vector, unit vector perpendicular to A and B both. ये ए और बी के दोनों के परपेंडिकुलर होता है यूनिट वेक्टर। अब आप कहेंगे भाई आपने ये तो बता दिया, आपने खुद ही ऐसे हाथ रखा, अंगूठा बता दिया, हमें कैसे मालूम होगा इधर अंगूठा है इसकी डायरेक्शन इधर ही होगी। अभी मैं उसको प्रूफ करके दिखाता हूं, अभी मैं बता रहा हूं। तो ये आपका ए क्रॉस बी निकालने का तरीका हो गया। अब जरा एक चीज और देखिए, अगर हम इसका मॉड ले लें, यानी ए क्रॉस बी जो हमने लिखा है, A cross B is equal to mod of A into mod of B into sine theta into n cap का अगर हम मॉडुलस ले लें दोनों तरफ, दोनों तरफ मॉड ले लें तो क्या होगा? देखिए इधर तो हो गया आपका mod of A cross B. अब ये तो ऑलरेडी मॉड है, ये ऑलरेडी मॉड है, साइन थीटा कोई ना कोई वैल्यू आपको देगा, मॉड केवल चढ़ेगा एन कैप के ऊपर और किसी यूनिट वेक्टर, जिसको हिंदी में इकाई सदिश कहते हैं, यूनिट वेक्टर का मतलब होता है यहां पर इकाई सदिश, एकांक सदिश, तो यूनिट वेक्टर का मॉड वन होता है, तो ये तो वन हो गया, तो यहां क्या बचेगा, mod of A into mod of B into sine theta. यानी ये, ये जो mod of A into mod of B into sine theta है इक्वेशन वन में, एक्चुअली में ये क्या है, mod of A cross B. तो इक्वेशन वन में अगर हम लिखें कुछ बाई इक्वेशन वन, तो यहां लिख सकते हैं आप A cross B is equal to mod of A cross B into n cap. तो एन कैप जो होगा वो A cross B upon mod of A cross B लिखा जा सकता है। जो हम ये बार लगा रहे हैं इसमें, ये वेक्टर क्वांटिटी है, आप एरो लगाइएगा। तो ये एक फार्मूला बना। अब जैसे हमने दो वेक्टर दिए और हमने कहा आप ए क्रॉस बी निकालिए, निकालिए, अभी हम मेथड बताएंगे। हमने ये नहीं कहा, हमने कहा फाइंड द वेक्टर, ए और बी दो वेक्टर दिए हैं, हमने कहा find the vector which is perpendicular to A and B both. एक ऐसा वेक्टर फाइंड करिए जो ए और बी दोनों के परपेंडिकुलर हो, जो ए और बी दोनों के परपेंडिकुलर हो, तो एक्चुअली में आपको ए क्रॉस बी निकालना है। कैसे निकालना अभी हम बात करेंगे। हमने क्या कहा डायरेक्शन निकालने के लिए कि जिधर ए है उधर अपनी हथेली रखिए और जिधर बी है उधर आप अपनी उंगली मोड़िए। तो जिधर आपका अंगूठा होगा, दैट अंगूठा means thumb will give you the direction of A cross B. अब मैं इसका एक एग्जाम्पल आपको देता हूं। ये तो आपका हो गया ए क्रॉस बी। इसका एग्जाम्पल क्या है क्रॉस प्रोडक्ट के, एक तो टॉर्क है, देखिए अभी इसके बारे में बात कर रहे हैं। अब बात करते हैं एग्जाम्पल्स ऑफ क्रॉस प्रोडक्ट, कुछ ऐसी क्वांटिटीज जो कि वेक्टर क्वांटिटी होती हैं, वेक्टर वैल्यू देती हैं by doing the cross product. तो इसके एग्जाम्पल समझ लीजिएगा। एग्जाम्पल है टॉर्क का। टॉर्क इसको कहते हैं बलाघूर्ण, या केवल आघूर्ण कह दीजिए, बल आघूर्ण।
Tau is equal to R cross F. अब मैं यहां आपको बताने जा रहा हूं कि एक्चुअली में टाउ की डायरेक्शन क्या होगी। तो आपकी डेफिनेशन के मुताबिक, according to your definition, torque की डायरेक्शन क्या होनी चाहिए, आर और एफ दोनों के परपेंडिकुलर। अब मैं एक एग्जांपल आपको देता हूं। देखिए ये एक बॉटल है हमारे हाथ में, मैं पहले बंद कर देता हूं। इसके ढक्कन को हम खोलना चाहते हैं, तो टॉर्क का मतलब क्या होता है, फोर्स लगा करके बॉडी को रोटेट करना, उसमें रोटेशनल इफेक्ट क्रिएट करना, ठीक है। हमने ऐसे फोर्स लगाया, ये इसकी लाइन ऑफ एक्शन है जिसके अलांग घूमेगा, ये फोर्स लगता है। तो अगर हम देखिए ये आर है, हमने आर की तरफ हथेली कर दी और इधर फोर्स लगा रहे हैं, तो फोर्स तरफ हमने ऐसे उंगली घुमाई, अंगूठा किधर है, ऊपर की ओर, और जब इसको घुमाओगे तो इसका ढक्कन एक्चुअली जा किधर रहा है, इसका ढक्कन ऊपर की तरफ जा रहा है। मतलब देखिए घुमा रहे हैं हम ऐसे फोर्स लगा करके, ऐसे फोर्स लगा रहे हैं, ठीक है। तो एफ की डायरेक्शन में हमने उंगली घुमा दी, ये इसका आर है, ठीक है, लेकिन ढक-, ये जा किधर रहा है, ये जा ऊपर की तरफ रहा है। तो अभी हमने क्या बताया कि आर क्रॉस एफ की डायरेक्शन क्या होगी, आर और एफ दोनों के परपेंडिकुलर, ये सिद्ध हो गया। तो ये आपका एक एग्जाम्पल है टॉर्क का। एक है आपका एंगुलर मोमेंटम का, दूसरा एग्जाम्पल है एंगुलर मोमेंटम का, आगे पढ़ेंगे, अभी आपको ये मालूम नहीं है। एंगुलर मोमेंटम, कोणीय संवेग कहते हैं हिंदी में इसको, कोणीय संवेग। रेखीय संवेग को पी लिखते हैं। तो angular momentum J is equal to होता है आर क्रॉस पी। आर आपका जो है पोजीशन वेक्टर है और पी आपका लीनियर मोमेंटम है। तो ये आपके टॉर्क के कुछ एग्जांपल्स हैं। अब बात करते हैं कि क्रॉस प्रोडक्ट, टॉर्क न कहिए, क्रॉस प्रोडक्ट के कुछ एग्जांपल्स हैं, सॉरी टॉर्क नहीं, टॉर्क तो खुद एक एग्जांपल है। अब बात करने जा रहे हैं properties of vector product. Vector product की कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, जैसे डॉट प्रोडक्ट की होती हैं प्रॉपर्टीज ऑफ वेक्टर प्रोडक्ट या क्रॉस प्रोडक्ट या सदिश प्रोडक्ट, सदिश प्रोडक्ट ना कहिए, सदिश गुणन कहिए, वो तो हिंदी में है। देखिए पहली चीज, अगर मैं ए क्रॉस बी करूं और बी क्रॉस ए करूं, तो जैसा कि डॉट में आप जानते हैं कि ए डॉट बी और बी डॉट ए वो कम्यूटेटिव लॉ को फॉलो करता है, लेकिन यहां ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए इक्वल नहीं होते, they are not equal to each other. क्यों नहीं होते भाई? सिंपल सा लॉजिक है। देखिए ये ए है, ये बी है, अगर मैं ए क्रॉस बी करूंगा तो ए की तरफ हथेली करूंगा, बी की तरफ अपनी ऐसे उंगली मोड़ूंगा, अंगूठा किधर आ रहा है, ऊपर की तरफ। अब इधर आइए, बी क्रॉस ए में हम बी की तरफ हथेली करेंगे, हथेली ऐसे करिए, और ए नीचे है तो हाथ तो ऐसे मोड़ नहीं सकते, तो हथेली हमने ऐसे की, ए की तरफ हमने अपनी उंगली मोड़ी और अंगूठा मेरा अंदर की तरफ जा रहा है। तो ए क्रॉस बी में जो डायरेक्शन है वो इसके ऊपर की तरफ है और बी क्रॉस ए में इसकी डायरेक्शन नीचे की तरफ है, यानी दोनों सेम नहीं होंगे। क्या अंतर होगा? दोनों में डायरेक्शनल वैल्यू अंतर होगी, डायरेक्शन अलग-अलग होगी। तो हम ये कह सकते हैं कि एक्चुअली में A cross B is equal to होता है, लेकिन ये बी क्रॉस ए के इक्वल होता है। तो ये इसका पहला प्रॉपर्टी है। इसका मतलब ये हुआ कि it does not follow, it does not follow, ये फॉलो नहीं करता कौन से नियम का, कॉम्यूटेटिव लॉ। ये कॉम्यूटेटिव लॉ को फॉलो नहीं करता। कॉम्यूटेटिव मतलब इसको बताया गया था क्रम विनिमय नियम, ये क्रम विनिमय नियम को फॉलो नहीं करता। तो ये पहली प्रॉपर्टी इसकी हुई जाकर के। दूसरी प्रॉपर्टी ये हुई कि ये डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को फॉलो करता है, यानी कि अगर A cross B plus C करें तो ये आएगा A cross B plus A cross C, यानी it follows distributive law, it follows, ये फॉलो करता है डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, डिस्ट्रीब्यूटिव जिसको कि हम कहते हैं वितरण का नियम, ये डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को फॉलो करता है। तीसरी प्रॉपर्टी ये होती है, थर्ड प्रॉपर्टी ये है, बहुत सारी प्रॉपर्टीज हैं कि अगर मैं ए क्रॉस बी करता हूं और दोनों को पैरेलल लेता हूं, अगर थीटा जीरो डिग्री है या 180 डिग्री है, यानी they are parallel और एंटी पैरेलल, तो सिंपल सी बात है ए क्रॉस बी में क्या आता है, साइन थीटा, और साइन 180 की वैल्यू और साइन जीरो की वैल्यू दोनों ही केस में जीरो होती है, तो ए क्रॉस बी की वैल्यू जीरो आ जाएगी। अब थीटा चेंज करते जाओ, थीटा 90 ले लो, 180 ले लो, तो ये सब वैल्यू निकल आएंगी। अब जरा आई जे के के फॉर्म में बात करते हैं, आर्थोगोनल यूनिट वेक्टर अगर आता है तो कैसे इसको आप सॉल्व करेंगे। ये बहुत बेसिक कंसेप्ट है, केवल आपको ए क्रॉस बी निकालने के लिए आता है। इसका डिटेल स्टडी आप, अ, वेक्टर एनालिसिस से पढ़ेंगे इंटरमीडिएट में, तो वहाँ अच्छा खासा इसका एक भौकाली जो वेक्टर है वो वहाँ मिलेगा। तो वहाँ टीचर आपसे कहेगा कि आपने physics में 11th में पढ़ा होगा, वो आप कहेंगे यस सर, वो कहेगा have you got it, yes sir. अब दिमाग में लगाएंगे कि क्या गॉट, वहां तो समझ में नहीं आया था। अब जरा देखिए नोट, अगर मैं आई क्रॉस आई कर दूं तो आई क्रॉस आई, जरा एक्सिस बना देता हूं पहले, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये जेड है। जेड एक्चुअली में ऊपर की तरफ है ऐसे। आई के along unit vector I cap होता है, वाई के अलोंग जे कैप होता है और जेड के अलोंग के कैप होता है। अगर मैं आई क्रॉस आई करता हूं तो आई और आई दोनों पैरेलल हैं, दोनों के बीच का एंगल जीरो डिग्री है, तो आई क्रॉस आई की वैल्यू जीरो होती है, जे क्रॉस जे की वैल्यू भी जीरो होती है, के क्रॉस के की वैल्यू भी जीरो होती है, जबकि डॉट प्रोडक्ट में उल्टा था, I डॉट आई वन था, जे डॉट जे वन था और के डॉट के वन था। अगर मैं आई क्रॉस जे लिखता हूं तो फॉर्मूला होता है mod of I into mod of J, और आई और जे के बीच एंगल है साइन 90 डिग्री, क्योंकि I is along X axis, J is along Y axis and they are perpendicular to each other, तो साइन 90 आएगा। अब इसकी डायरेक्शन कैसे निकालेंगे? जैसा कि हमने कहा कि आई की तरफ आप अपनी हथेली करिए और वाई की तरफ आप उंगली मोड़िए, तो अंगूठा ऊपर की तरफ आ रहा है और ऊपर की तरफ कौन है? जेड एक्सिस है, और जेड एक्सिस के अलोंग जो यूनिट वेक्टर है वो के कैप है, तो इसको हम के कैप से मल्टीप्लाई कर देंगे। मॉड आई वन होता है, मॉड जे वन होता है, साइन 91 होता है, तो आई क्रॉस जे की वैल्यू क्या आएगी? के कैप, यानी आई क्रॉस जे ये के कैप हो गया। अच्छा, अगर मैं कहूं कि जे क्रॉस आई क्या होगा, तो माइनस के कैप होगा। अब ये तो बड़ा लफड़ा है, आई क्रॉस जे कुछ और, जे क्रॉस के कुछ और, आई क्रॉस के कुछ और, के क्रॉस आई कुछ और। तो इसको याद करने का बढ़िया सा तरीका देखिए, आप एक सर्कल खींच दीजिए और इसमें क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज आपकी जो मर्जी हो। फिलहाल चूंकि हम एंगल एंटी क्लॉकवाइज हम मेजर करते हैं, इसलिए हम एंटी क्लॉकवाइज में दो एरो बना दीजिए, तीन एरो बना दीजिए। एक एरो में लिख दीजिए आई कैप, एक में लिख दीजिए जे कैप, एक में लिख दीजिए के कैप। तो जब हम एरो की तरफ चलेंगे आई क्रॉस जे, तो उसके जस्ट आगे के आएगा। जब कहेंगे जे क्रॉस के, उसके जस्ट आगे आई आएगा। जब कहेंगे के क्रॉस आई, उसके जस्ट आगे जे आएगा। यानी अगर आप एक ही डायरेक्शन में चलते हैं, सीधी डायरेक्शन में जिधर एरो बनाए हैं, तो जो भी दो का Cross Product करेंगे उसके बाद वाला जो भी होगा वो पॉजिटिव आएगा। ठीक है, अब अगर उल्टा आप करते हैं आई क्रॉस के उल्टा करते हैं तो ये उल्टी डायरेक्शन में आ गए तो माइनस जे होगा। यानी अगर मैं यहां लिखूंगा आई क्रॉस के, तो हम आई से के की तरफ जाएंगे और देख रहे हैं अब उल्टी डायरेक्शन में जाना पड़ रहा है, तो ये उल्टा में जे मिलेगा तो ये माइनस जे हो जाएगा। और अगर हम के क्रॉस आई करेंगे तो ये के क्रॉस आई, यानी के से चलेंगे आई की तरफ, सेम डायरेक्शन है, तो उसके जस्ट बाद जो आएगा वो पॉजिटिव लिखा जाएगा। तो ये तरीका होता है इसको लिखने का। अब क्वेश्चन ये उठता है कि भाई हम बार बार arrow I cross J, J cross I, I cross K, K cross I, तो ये तो बड़ा लफड़ा हो जाएगा। तो हम ये यूज न्यूमेरिकल में नहीं करेंगे, ये आपकी जानकारी के लिए है। अब हम बात करते हैं कि अगर आई जे के के टर्म में कोई वेक्टर आता है तो कैसे क्रॉस प्रोडक्ट निकाला जाएगा। देखिए हमने डॉट निकालने का मेथड बताया था, क्रॉस प्रोडक्ट कैसे निकाला जाएगा। देखिए अगर मान लिया हमने दो वेक्टर लिए, ये सब फार्मूले कहिए या मेथड कहिए, जो भी आप कहिए इसको, ए मान लिया है A one I cap plus A two J cap plus A three K cap, और बी वेक्टर जो है वो है B one I cap plus B two J cap plus B three K cap. आप निकालना चाहते हैं ए क्रॉस बी, तो आप कहेंगे mod A mod B sine theta into N cap. जी नहीं, मुझे वो नहीं चाहिए, आई डोंट वांट थीटा। हम की कहा पे ए क्रॉस बी निकालिए केवल। तो देखिए यानी A one I plus A two J plus A three K cap cross, cross ही लगाएंगे, डॉट नहीं लगाएंगे, ध्यान रखिएगा। B one I plus B two J plus B three K. अब देखिए इसका तरीका क्या होता है। अब आप कहेंगे वो सर्कल बनाएंगे और अब ऐसे उल्टा जाएंगे सीधा जाएंगे तो लफड़ा है। इसका एक तरीका होता है डिटर्मिनेंट, जो कि इंटर में पढ़ाई जाएगी। आपने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से इक्वेशन सॉल्व किए होंगे, वज्र गुणन विधि से सॉल्व किए होंगे, लगभग वही तरीका होता है। इसमें हम क्या करते हैं, एक स्ट्रेट लाइन ऐसे वर्टिकल खींच देते हैं, यहां लिखते हैं आई, थोड़ी दूरी पर जे, थोड़ी दूरी पर के। जरा तरीका समझिएगा, नई चीज है ये, इसके बाद नहीं बताया जाएगा, कहीं ना इलेवेंथ में है, कहीं नहीं है, ना मैथ में ना physics में। इसका डायरेक्ट इस्तेमाल इंटर में होगा, इंटर में डिटर्मिनेंट है। इसके बाद क्या करते हैं, जो आई जे के के कोफिशिएंट्स यहाँ पर है, गुणांक, वो लिख दिए जाएंगे यहां दूसरी लाइन में A one, A two, A three. इसके बाद यहां जो आई जे के के कोफिशिएंट्स हैं B one, B two, B three, और इसको इसी के पैरेलल लाइन से बंद कर देते हैं। इसको एक्चुअली कहा जाता है डिटर्मिनेंट। डिटर्मिनेंट हिंदी में कहते हैं सारणिक।
ये इंटर में पढ़ाई जाएगी, अभी आपके यहाँ नहीं है। अब इसको ओपन कैसे किया जाए, एक्सपेंड कैसे किया जाए, तो देखो इसको एक्सपेंड करने का तरीका जरा सावधान, थोड़ा टेक्निकल है, नई चीज है बिल्कुल आपके लिए। देखिए ये होती है row, first row, second row, third row, पंक्ति कहते हैं। First column, second column, third column. आप चाहे रो के अलांग खोल दें, एक्सपेंड कर दें, या तो कॉलम के अलांग कर दें। मैं रो के अलांग करता हूं। देखिए पहले आप क्या करेंगे, इसमें आई लिखेंगे, लिख दिया। आई जब लिखेंगे तो आई जिस रो में है वो हट जाएगी, उसको हटा दीजिए। हटा मतलब रब मत कर देना, मन में हटा दीजिए। और जिस कॉलम में हटा दीजिए, जो बचेगी वैल्यू उसको एक छोटी सी डिटर्मिनेंट बनाइए, इसको ऐसे लिख दीजिए A two A three B two B three. इसको माइनर कहा जाता है, उपसारणी कहा जाता है। ये माइनर है। आई लिख दिया। अब पहुंचो जे के पास। आई प्लस में लिखा जाएगा तो जे माइनस में आएगा। उसका रीजन मैं बता देता हूं। एक्चुअली में जब आई जे के लिखा जाता है तो उसके साथ minus one to power row plus column लिखा जाता है, ये मैथ में बताया जाएगा। अब आई पहली रो में है, आई पहले कॉलम में है, तो लिखा जाएगा माइनस वन टू पावर पहली रो प्लस पहला column, minus one to power two, इसीलिए आई पॉजिटिव लिखा गया है। ठीक है, जब जे के पास पहुंचेंगे तो जे फर्स्ट रो में है, सेकंड कॉलम में है, तो जे के साथ लिखा जाएगा पहली row plus second column, minus one to power three, इसीलिए निगेटिव लिखा जाएगा। ये first row third column, minus one to power one plus three four आएगा, इसलिए पॉजिटिव लिखा जाएगा। तो प्लस माइनस प्लस ये लिखा जाता है। ठीक है, माइनस जे लिखेंगे। अब क्या हमने बताया, जे जिस रो में उसको हटा दीजिए, जिस कॉलम में उसको हटा दीजिए, बचेगा A one B one A three B three. इसको आप एक छोटी सी determinant A one B one और ए थ्री बी थ्री ये लिख दिया। अब आप पहुंचे के के पास, तो प्लस के कैप लिखेंगे। देखिए के जिस रो में हटा दीजिए, जिस कॉलम में हटा दीजिए, A one B one A two B two, A one B one A two B two. इसके बाद क्या करेंगे, देखिए इसके बाद ये लाइन रब करेंगे, नहीं वो नियम नहीं है, वो तो मैं बता रहा हूं ऐसे ही। अब जरा इसको देखो खोलते कैसे हैं। पहले आपने आई लिखा, इसके बाद क्या करेंगे, जैसे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन आप करते थे, इसका मल्टीप्लाई इससे A two B three, A two B three minus B two A three, B two A three, ये हो गया ओपन। इसका पहले इधर ही मल्टीप्लाई करते हैं, ये प्रिंसिपल डायगोनल होता है, फिर माइनस करके इधर मल्टीप्लाई करेंगे, फिर माइनस जे लिखा, इसका multiply A one B two, A one sorry A one B three minus B one A three plus K लिखा हमने।
इसके बाद मल्टीप्लाई कैसे होगा, A one B two minus B one A two. अब देखिए ये चीज आप चाहें तो इसको हटा सकते हैं, डायरेक्ट कर सकते हैं। कैसे, देखो आपने आई लिखा, ये रो कैंसिल हो गई, ये कॉलम कैंसिल हो गया, इसका इसका मल्टीप्लाई किया, इसका इसका मल्टीप्लाई किया, ये रिजल्ट आ गया। फिर आपने माइनस जे लिखा, माइनस जे लिखा, जे जिस रो में उसको छुपा दीजिए, जिस कॉलम में उसको छुपा दीजिए, A one A three, A one B three minus B one A three. फिर आपने प्लस के लिखा, प्लस के लिखा, इस कॉलम को इस रो को छुपा दीजिए, A one B two minus B one A two. ऐसे भी कर सकते हैं और वैसे भी कर सकते हैं। तो ये ए क्रॉस बी निकालने का तरीका होता है। अब अगर आपसे एंगल पूछें कि भाई एंगल निकालिए, तो एंगल निकालने के लिए कोशिश करिए ए क्रॉस बी से साइन मत निकालिए, निकाल सकते हो, उसमें आपको साइन निकालने के लिए बहुत, अ, ए क्रॉस बी भी एक पूरा करना पड़ेगा। आप ए डॉट बी निकाल लीजिएगा, ए डॉट बी निकालने से क्या मिलेगा, mod A mod B cos theta, वहां से कॉस निकालिए और कॉस की जो आइडेंटिटी होती है sine square theta plus cos square theta is equal to one, तो वहां से आप कॉस निकाल के साइन निकाल लेंगे। ठीक है, अब जरा समझिएगा, कभी-कभी क्वेश्चन क्या आता है, जैसे दो वेक्टर हमने दिए, हमने कहा फाइंड ए क्रॉस बी, जैसे हमने मान लिया दो वेक्टर दिए, हमने कहा find A cross B, very good, निकाल लिया, मेथड हमको मालूम है। हमने दो वेक्टर दिए और हमने आपसे कहा कि फाइंड अ वेक्टर, एक वेक्टर निकालिए which is perpendicular, perpendicular to A and B both. एक ऐसा वेक्टर निकालिए जो ए और बी दोनों के परपेंडिकुलर है, तो आपको एक्चुअल में ए क्रॉस बी निकालना है बस, क्योंकि ए क्रॉस बी आपको क्या देगा, it will give you a vector quantity. क्या डायरेक्शन होगी, the direction will be perpendicular to A and B both. तो अगर ए क्रॉस बी नहीं पूछा गया, आपसे कहा गया find the vector which is perpendicular to A and B both, तो you have to find A cross B. ठीक, सेकंड बात, अगर आपसे कहा गया फाइंड द यूनिट वेक्टर, तो आपको एक्चुअली में एन कैप निकालना है, तो ए क्रॉस बी जो निकाला है उसको मॉड ए क्रॉस बी से डिवाइड कर दीजिए, तो that will give you the unit vector. तो ये फंडामेंटल है क्रॉस प्रोडक्ट का, पहले हमने बताया था डॉट प्रोडक्ट का। इसमें वेक्टर इंट्रोडक्शन क्या होता है, vectors को कैसे ऐड किया जाता है, कैसे सब्ट्रैक्ट किया जाता है, उसमें triangle law, parallelogram law, polygon law, बहुत सारे नियम थे। इसके बाद एक था डॉट प्रोडक्ट और ये है क्रॉस प्रोडक्ट। इसके बाद आगे बात करेंगे, इसके पीछे वाले वीडियोस को देख लीजिएगा। I will give you the link in the description. Okay, thank you.